लिए निवागों से इलाके से जो लोग उपस्तित हुआ है मैं उनका सभी का धन्यवाद देता हूँ मैं जानता हूँ कि कई सर्णतन है कि जनोंने इस धर्णा कारेकर्म को सफलता बनाने के लिए पिछले 20-25 दिनों से अपनी पूरी ताकत लगाई और साथ ही साथ वो अपनी बात भी यहां पर रखना चाहते लेकिन समय की वज़े से लोग को अस्वासित करता हूँ कि अगला कारेकर्म जब होगा तो पूरी ताकत से उनको वक्त दिया जाएगा यह उनको अस्वासन हमारी तरफ से यहां पर दोस्तों मेरे ने से पूर्वा भक्ता ने कहा यह जो सविधान का जो खत्रा है यह आज का खत्रा है ऐसा मैं नहीं मानता और इसलिए 1946 से 1950 तक बेटिशों ने यह कहा कि हम इस देश छोड़के जा रहा है आजादी देखे जा रहा है जो भुनिया भारत की हूनी ची यह जिस पर चर्चा हो रही थी सविधान जिस पर रचा जा रहा था उस वक्त यह आरे से हिंदु मासरा और उस वक्त की सादु स्वंतों की जो सर्नथन था वो भी अप्रे बयान दे रहे थी और अप्रे बयान देते सका है उन्होंने ये कहा सविधान बनने के बाद उन्होंने जो कहा कि ये सविधान को हम मानते नहीं इस सविधान को हम लोग मानते नहीं और सविधान को मानते नहीं है उसकी वज़े ये है कि इसमें मनुस्बूर्ती का हिंदू सविधान को को हिस्सा हिस्वे नहीं ये जो तब पर रहा है ये विदेशी तत्वा है भाइचारे का तत्वा बरावरी का तत्वा इंसानियत का ये तत्वा है ये विदेश से लिए है क्योंकि इनकी पढ़ाई विदेश में होई है और इसलिए हम लोग मानते नहीं लेकिन यहां जो संतों की वानी जाए चारवक से लेके कबीर तक अगर हम लोग इसको देखते हैं गुर्णारक के अगर यहां पर देखते हैं तो यह खबीर के वानी जो है गुर्णारक के वानी है बुद्द के वानी है महवीर के वानी है चालवक के वानी है अगर इसको हम लोग देखते हैं तुमकी विचारधारा में भायचारे की जल्क में बरावरे के बात हो इलसावित क बात हो अब ये जो संथ है कि क्या ये संथ इस धर्ति के है या नहीं ये एक संस्कुतिक लड़ाई है जो एक देश में हजारों सालों से चलती है हजारों सालों शचलती आही और उसी हजारों सालों के संस्कुती की वज़े से इस देश को हम लोग निर्मान नहीं का है और जो आया वो हमको राज करता रहा है इसी एक परसुती है मने कई बार मौन भागवची से कहा चाहे राप्पुर का मैदान हो या दिल्ली का राम दिला मैदान हो आप जो जिस संस्कुतिक रास्टरवाद की बात करते हैं संस्कुतिक रास्टरवाद की बात करते हैं मने का आप और हम फैसला नहीं कर सकते आप रास्टरवार संस्कुतिक रास्टरवाद की भाशा लोगों को समझाएए हम जो है सविधानिक और भुवलिक राश्रवाद की बात लोगों को समझाते हैं फुरे बैदान में आई है लेकिन आज तक उन्होंने चुनोती नहीं से दोस्तो आज के धरना कारेकरं सेवी हम लोग उनको चुनोती देती है कि आप जिस दिन बताएंगे उस दिन आपके साथ में राम लान मैदान पर यही संस्कुतिक रास्ट्रवाद की हम लोग चर्चा करने आए है आपकी रास्ट्रवाद जब कभी होता है तो भोगलिक होता है वो संस्कुतिक रास्ट्रवाद कभी होता नहीं है और वोई चीजों को जो है वो आज चाल दो दोस्तों 2012-2014 में कांडरेस की सरकार थी काफी बड़े घोटाले होई और इस घोटाले के वज़ेसे इनको मुका भी है इनको मुका मिला और मुका मिला डेवलोप्मेंट पर इनको मुका लेकिन डेवलोप्मेंट का मुद्धा छोड़ते हुआ इन्होंने जो है वो सविधान बदलने का मुद्धा यहां पगे है या RSS, BJP की जो सरकार है उससे हम पूछते है कि आपका जो 2014 का अजेंडा था क्या उस अजेंडे में कभी भी आपने ये जिकर किया कि हम सत्ता पर आए तो यहां की सविधान बदलने के लिए आपके लभी उस प्रचार में आपने कहा कि हम सविधान बदलने के लिए सत्ता पर आ रहे हैं लेकिन जैसे ही राग दितिक पर इसके उनके सामने आई कि उनके पास उनके साथ लंड़ने के लिए कोई तियार नहीं गिरोध करने के लिए तियार नहीं है सुप्रीम कूर्ट के एड़ोकेट यहां पर उपस थी ते है शुक भरोरा जी है कि जिन्होंने कहा कि मैं किसी से डरता नहीं लेकिन यहां काई राग दितिक नेता है कि जो डरते है यह मैं जानके चलता हूँ और डरते है इसलिए है कि उनके पीशे सी बी आई लगाई जाता है उनके पीशे एड़ी लगाई जाती है उनके पीशे पुलीस और इंकम टैक्स की जान च्वाप पर लगाई जाता है और इसलिए दुख केहने से डर रहा है आज जो है इस दर की वज़े से इस दर की वज़े से जो है बीजे पी को यह लग रहा है कि हमारे विरोग में कोई करने के लिए दिया दोस्तों जैसे आज देली में सविधान की एक राली और धन्दा पदश्र करते समय कि हम लोग लिका कि हम ये सविधान बचाएंगे किसी विया अज़ के सामने मुस्लिफ समाज के फद्रे नीदी जो है कि किसी भी हालत में हम सविधान बचाएंगे बचाएंगे और बचाएंगे जोस्तों ये खत्रा है ये मैं मान के जाता हूँ ड़नाए जाता है ये भी सही है हम लोगारेश से सुवालों से पूछते है कि भी है यह आहाम आदमी तो ड़र रहा है लेकिन ये जो गुजराद के ये ले बांगे जो मंत्री थे ये कुम थे ये दरिब थे, ये मुस्लिम थे, ये सीख थे, ये हिसाई थे, ये कौन थे, आरेसेस से पूछना चाहते है, जो जिस आरेसेस, ये के बामनों के पतीनी नहीं करती है, बामन समाज के जो पतीनी नहीं करती है, वो उसी समाज से थे, वो उसी समाज से थे, फिर हम आरेसेस से पूछने भिया, उनकी हत्या हुई, उनकी हत्या की वज़ा क्या है, उसके हत्या किसने की आज तक ये दो बाते जो है उनके हत्या क्यों हुई और किस वज़ा से हुई या आज तक किसी को पता है दोस्तो जिस RSS के दो प्रतिनीदी थे मेंबर थे ये रेंबर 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 ये जूने से लेके किलते हैं अलावत विद्यारा के लली सोर जिद्ट कामूल काते है तो हत्याई हत्याई हैं पर दिखाई लिए यह खरी राजी तिक नेता है जो मुझे कहते है बच के रही है तो मैंने का किस से बचना है नगार सविधान ने बचने का हमको पूरा अधिकार दिया है और सविधान ही हमें को यहाँ पर बचा सकता है और कोई यहाँ पर बचाने सकता है और इसलिए दोस्तो आज पूरी सिस्टम जो है उसको मैन्योप्लेट किया जा कई वक्तानों इस बात की जिकर की कि इनरा साहनी के केस में यह कहा गया कि शोडुल कास्ट और शोडुल ट्राइप और क्रिमी नियर नहीं लगा जाएगा उसके बारुशूद भी सुप्रीम कोड पे पेटिशन लाक्षिन होता है सरकार को लूटिस लिखा ली जाती है और सरकार से जवें मांगा जाता है कि आप पर इसकी क्या राइए यह बता कि बड़ी निम्रता से चीफ जस्टिस को हम पूछना चाहेंगे कि ओ जो नो बिंच का डिसीजन था इम्रा सायनी का केस नो जंका बेट जनो जज़िस को डिसीजन था क्या आप पर वो लागू है या ना या लागू है इसी की बताएगा अफ़र दो eking सिकनी की बात है कानुन लोगे हैं ज़ियर कानुन न माने तो मेरी खेयल से कानुन वालों को कानुन सिकाने के लिए आप जैसा धरना हमने पार्लमेंट स्वे पे दिया है निखत बतलाजी है कि हम लोग सुप्रीम पोर्ट में भी आके धरना देंगे और आप से काएंगे कि कानून की इज़त करना वापस है दोस्तों सुप्रीम कोर्ट के जेश्ट्मेंट्स के हम लोग इज़त करते है चाहे हम लोगो को सस लगे आना लगे लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने दिया है सिस्ट्रम ने दिया है इसलिए उसे लागो करना चाए लेकिं मैं ये भी मानता हूँ कि ये जो नियम है ये नियम सुप्रीम कोट पर भी लगता है और हम आगरा पुरुवक ममा पुरुवक सुप्रीम कोट से ये कहेंगे कि आपकी डिसीजन की इज़त आप ही करना से को आप ही अपनी डिसीजन की इज़त नहीं करोगे तो पबिक आपने डिसीजन का इज़त नहीं करेगी ये आप मान दीजिए और वही और वही इस देश में लॉइन ओर्डर की सिटुएशन बदा ख़़ेगा ये मान दीजिए कानूनी वेवस्ता बिगलना जो है कानूनी वेवस्ता बेकादू होना जो है वो सिस्टम से ही आ सकती है और वो सिस्टम से दिखाई दी और इसलिए दोस्तों ये लड़ी लंबाई ये बड़ी लंबी लड़ाई दे यह किसी को मंत्री बनाने के लडाई नहीं है यह किसी को MN और MP बनाने के लडाई नहीं है यह किसी की पौपर्टी शिंदे के लिए नहीं है यह कि जो जीने का अधिकार सविधान से मिला जीने का अधिकार जो सविदान से मिला है वो ही अधिकार निकाला जा रहा है वो ही अधिकार बदलाव किया जा रहा है तो ये एक राजदीतिक लड़ाई नहीं है तो अपनी इंसानियत बचाने की और अपने अधिकार लड़ाई बचाने की ये रड़ाई है इसको हम लोग सबने समझना थी दोस्तो जो आजाद जिन्दगी आज हम लोग जी रहे सविधान जब तक है तब तक हमारी जिन्दगी आजाद है जिस दिन ये सविधान बदल गया जिस दिन ये सविधान बदल गया और जिस दिन यहां पर मनुवादियों का सविधान अगर आ गया तो मान दीजिए कि पुरानी विवस्ता नहीं तेरे के से आना शुवात होगी और हम लोग कैदी हो जाएंगे दोस्तो यह जो कैदी बनाने की जो विवस्ता है यह बड़ी लबी लड़ाई उनकी है सौ साल लगे और आज सौ साल आते आते वो यह कह रहे है कि हम लोग अपनी विवस्ता बनाने निकले है मैं आप लोग उसे पूछना चाहता हूँ कि यह जो बावासार दी जो विवस्ता है बनाई क्या इस विवस्ता को बदल देंगे अगर वे बदल देना है तो हमको क्या करणा है कर दो कर रहा है कर दो कर दो कर देना है 57 परिवर्तं तो पंदरा फॉर्सन करना है, 57 परिवर्तं परिवर्तं करना है, 17 अगर करना है,ünkमास, फॉर्त विद्धता परिवर्तं करना है, इत्धता एक जूठोच करना है? हमेरे पास कुंसा अधिकार है सबसे बड़ा अधिकार वोट का अधिकार है हम नहीं तै करना चीज यही सविदान बचाओं की जो डाली है हम लोग हर राचों में करेंगे लेकिन आप लोगों की जिम्मादारी है आप लोगों की जिम्मादारी है कि यह सविदान बचाओं की जाली आप लोगों के इलाके में होना पी ज़रूरी है हम लोग जब तक जागुर्ट नहीं रहेंगे हम जारू जगतत नहीं ह slick हो सकता है कि हमलोग भूल भी जा गरी लेता है करी संग्अटन है यह चल्चा चलिये कि हम लोगने सब को इतता करना जलिआ है हम इतता जरूर हो गे लेकिन किसी को अपनी संग्अटन वारकास करने की कोई जरूरत नगी है किसी नीता को, अपनी। नीता ये खिता करनी की ज़रोत ने आ ये वोट का अधिकार है, ये वोट का अधिकार हम किसके खिराफ इसमाजबर ने ताहे हो गिलाओ ताहे हो गिलाओ मनुवादी ताकत कुन है यहापर मनुवादी ताकते कुन है यहापर अरेसस का रात्ती ती चेरा कुन है मोदी चायवाद मोदी चायवाद मोदी चायवाद मोदी चायवाद आरेसस का रात्ती तीक चेरा कुन है आज आरेससस के रात्ती तीक संगतल कुन सा है तो हमारे वोट किसके खिलाफ हमारे वोट किसके खिलाफ हमारे वोट किसके खिलाफ तो तैय हुए हमारे वोट किसके खिलाफ तैय हुए हमारे वोट किसके खिलाफ तैय हुए हमारे वोट किसके खिलाफ मैं अपसे अगर करता हूँ कि समीदान के लाली जाँ जाँ हो वो लाट्चों की तादा तो पर बुराली हो ताकि यह जो महाल बना हुआ है यह जो महाल बना हुआ है कि समीदान बदलने का जो महाल बना हुआ है हम उसको ही बदल दे और यह कहें कि इसके बाद समीदान बचाओ की ही बात यहां पर होगी और दूसरी कोई बात यहां पर नहीं है और इसलिए दोस्तों जो ताय किया है हमने क्या ताय किया है हमने ताय किया ही हमने ताय किया है जरन जरन जरन! जरन जरन!